अगर आप C T the Brahmastra batch में ज्वाइन करना चाहते हैं या जी एस गुरुज ज्वाइन करना चाहते हैं या फाउंडेशन बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, SSC exams के लिए न्यू बैचेस स्टार्ट हुए हैं। अगर आप इन बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो unacademy की ऐप इंस्टॉल करिए। unacademy की ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपको SSC exams category चूज करना है। उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन करने के बाद रेफरल कोड की जगह आपको P M Y T code apply करना है। जैसे ही आप P M Y T code apply कर देंगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा।
हेलो गाइस, क्या हाल चाल आप सबके। I am Deepti from Pratiyogita Mantra और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं strategy SSC CGL tier 2 mains की। क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है कि सब चीज़ें आप अच्छे से रिटेन कर पाओ, इंग्लिश और मैथ्स में किस तरीके से आपको चीज़ें पढ़नी है, ये हम डिस्कस करने वाले हैं। बात करते हैं इंग्लिश की। तो देखो, इंग्लिश की अगर बात की जाए तो तीन जगहों से क्वेश्चन पूछता है। ग्रामर, ग्रामर की बात की जाए तो parts of speech plus tense, narration, voices, articles, ये सब मिला के आपका ग्रामर का सिलेबस बनता है। वोकैब की बात की जाए तो वोकैब से पूछे जाते हैं one word substitutions, idioms, synonyms, antonyms, spellings, phrasal verbs, ये सारी चीजें आपको कवर करनी होती है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की अगर बात की जाए तो देखो, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से मेनली क्लोज से क्वेश्चन पूछा जाता है, सेंटेंस रीअरेंजमेंट से एंड अनसीन पैसेज से। तो आपको strategy बनानी होगी प्रॉपर कि किस तरीके से mains में आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हो। अगर बात की जाए एग्जामिनेशन की तो 200 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। 200 क्वेश्चंस में से अगर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन एंड वॉइस और नरेशन मिला दिए जाए तो करीब करीब 100 क्वेश्चंस यहाँ से बन जाते हैं। तो आप देख रहे हो ये चीज़ करना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को किस तरीके से करें, देखो ग्रामर और वोकैब की बेसिक समझ तो आपको होनी ही चाहिए, तभी आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को अच्छे से कर पाओगे। अब बात की जाए क्लोज टेस्ट, सेंटेंस रीअरेंजमेंट और अनसीन पैसेज की, तो ये तीन टॉपिक नहीं है। अनसीन पैसेज सपोज करो ये कोई आपके सामने अनसीन पैसेज है, यहाँ से आपसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अब अगर इसी पैसेज के लाइंस को मैं जंबल्ड करके लिख दूँ तो सेंटेंस रीअरेंजमेंट है, राइट right? अगर इसी पैसेज में से कुछ, कुछ वर्ड्स को सिस्टमेटिकली निकाल दिया जाए और आपसे पूछा जाए कि क्या फिल किया जाना चाहिए विद ऑप्शंस, तो आपके सामने क्लोज टेस्ट का क्वेश्चन आ जाएगा। तो तीन टॉपिक मत समझना, कोई भी एक टॉपिक को आप अच्छे से करोगे बाकी टॉपिक्स भी स्ट्रांग होंगे। अब इसको करने के लिए ग्रामर और वोकैब की बेसिक नॉलेज आपके पास होनी ही चाहिए। तो सिस्टमेटिकली देखेंगे कि क्या-क्या पढ़ना है। ग्रामर की बात की जाए तो देखो ग्रामर आप नोट्स से कर सकते हो, रूल्स की बात की जाए ये नीतू सिंह मैम की बुक से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो ये दो जगह हैं जहाँ से आप रूल्स कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको पूरी ग्रामर का निचोड़ चाहिए तो टॉप 100 ग्रामर रूल्स कर लीजिए, उसमें पूरी ग्रामर के the most important rules cover किए गए हैं, वो एक रिविजन मॉड्यूल की तरीके से है, ठीक है। इसके अलावा और प्रैक्टिस कहाँ से करनी है, एमबी पब्लिकेशन से, ठीक है। किरण की सुपरफास्ट इंग्लिश की बुक ले लीजिएगा, वहां से भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो ये वो चीजें हैं जिसके लिए ग्रामर के लिए जो आपको पढ़नी है। नोट्स से रिवाइज कर लो, नीतू सिंह मैम के की बुक से रिवाइज कर लो, और प्रैक्टिस यहाँ से करनी है आपको, एक तो यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से, ये तीन चीजें। इसके अलावा पेनेसिया तो है ही, C Y Qs and P Y Qs, current year questions and previous year questions तो पेनेसिया है ही। बात की जाए वोकैब की, तो देखो, सबसे पहले आपको एसपी बख्शी की वोकैब कंप्लीट करनी है। ये कर लेने के बाद आपको एमबी पब्लिकेशंस में जो आगे वोकैब दी जाती है वो कंप्लीटली अच्छे से करनी है। इतना हो जाए उसके बाद आपको करनी है वर्ड पावर मेड इजी। अब ये एक ऐसी बुक है जो ना सिर्फ आपको वोकैब में हेल्प करेगी बल्कि ग्रामर और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन भी आपकी इससे स्ट्रांग होंगी। तो ये बुक तो आपको हर हालत में करनी है। अब कैसे पढ़नी है, किस तरीके से, वो सब चीज़ें मैं आपको सिखा दूंगी, उसकी टेंशन मत लो। अगेन इसमें current year questions and previous year questions तो आपको करने ही है। वो चीज़ तो ये लगा लो कि भाई ये चीज़ तो करनी है, चाहे बोलूँ चाहे ना बोलूँ, ठीक है। अब बात करते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की। न्यूज़पेपर पढ़ना क्यों बेनिफिशियल होगा? ये सिर्फ आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के लिए नहीं, वोकैब के लिए, और साथ ही साथ जो आपका tier 3 होना है उसमें भी तो आपको पूछे जाएंगे टॉपिक्स, तो ये सारी चीज़ें इंप्रूव होंगी। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, इस चीज़ पे अगर आप वर्क करते हो तो आपको tier 3 के लिए जो है काफ़ी बेनिफिट मिल जाएगा। अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तो करने ही हैं, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर सको उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। अब करना किस तरीके से भाई, शुरू हो जाओ। 2019 cgl प्री के क्वेश्चंस थे, आंसर की आ चुके हैं आपके पास, एग्जाम तो एग्जाम पेपर्स तो हैं ही। यहाँ से शुरू हो जाओ, पहले 2019 cgl को निपटाओ, फिर 2018, फिर 2017, इस तरीके से आपको निपटाना है। और सीपीओ और सीएचएसएल को नहीं छोड़ना है भाई, कोई डिफरेंस नहीं है लेवल में, आपको ये चीज़ पता है। टीसीएस के आने के बाद से तो स्पेसिफिकली मैं ये बोलना चाहूंगी कि लेवल में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो सारी चीज़ें आपको कवर करनी है। वो कैब का कुछ नहीं पता भाई, सीएचएसएल का क्वेश्चन है आके cgl प्री में रिपीट हो रहा है, आगे mains में रिपीट हो जाए, कुछ नहीं कहा जा सकता। तो सारी चीजें करंट ईयर क्वेश्चन जो टीसीएस ने कराए हैं वो तो आपको सारे एग्जामिनेशंस अच्छे से करने हैं। उसके बाद 2017 mains प्री 2016, इस तरीके से चलते चलो, ठीक है। मैथमेटिक्स की अगर बात की जाए तो आपके पास आपको दो सेक्शंस निपटाने होते हैं, arithmetic and advance mathematics. Advance में आ जाता है आपका geometry, mensuration, algebra, trigonometry, height and distance, ये सारी की सारी चीजें। तो इसका पैटर्न क्या रखो आप ये समझ लो, से 3 डेज या 4 डेज ले लो। 4 डेज में आपको एक टॉपिक करना है एडवांस का, एक टॉपिक, ठीक है, और 2 दिन में आपको एक टॉपिक निपटाना है। कंप्लीट हो जाए टॉपिक्स, फिर साइकिल को दोबारा शुरू कर दो। ये साइकिल आपको तब तक कंटिन्यू रखना है जब तक कि आप mains के जो मॉक टेस्ट है उसमें मैक्सिमम स्कोर ना करने लग जाओ। एक बार अगर मॉक टेस्ट लगाना शुरू कर दिया उसके बाद क्या करो, उसके बाद जो मॉक टेस्ट में जिस चैप्टर में आपको लगे वीकनेस है उसी को फिर से कर लो। तो ये चीजें आपको करनी है। एक इसके अलावा एक अलग से अभी नोटबुक बना लो भाई, इंग्लिश और मैथ दोनों के लिए एक नोटबुक अभी से बना लो। उसमें आपको करना क्या है, जो मॉक टेस्ट लगाओगे, एक तो मॉक जो लगाओगे उसका आपको स्कोर लिखना है डेली, मतलब जो भी इंग्लिश और मैथ्स आपको ये देखना है कि कितनी इंप्रूवमेंट कर पा रहे हो। दूसरी चीज क्या करनी है, जो मैथ्स में आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे उसमें आइडेंटिटी होंगी, फॉर्मूला होंगे, ये सारी चीज़ें आपको इसमें नोट करनी है, चाहे आपको आते हो चाहे ना आते हो। आप देखोगे कि फ्रीक्वेंटली जो आइडेंटिटीज़ हैं, ऐसा नहीं होगा कि बिल्कुल ही रैंडम वो पूछ ले, रिलेटेड ही पूछी जाएंगी। सिमिलरली वोकैब आपको नोट करनी है। तो इस तरीके से अगर आप सारी चीज़ों को सिस्टमेटिकली करोगे तो इजीली हर चीज़ कवर हो जाएगी। और साथ ही साथ इंग्लिश तो ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको टीयर थ्री में भी आगे हेल्प करने वाला है, तो सब चीज़ें बिल्कुल एक साथ अच्छे से हो जाएंगी, बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बस जैसे आपको strategy बताई है उसको फॉलो करो। इसके अलावा अगर आपको कोई भी दिक्कत है मैथ्स में, अगर आपको बेसिक से पढ़ना है या कुछ भी ऐसा प्रॉब्लम है कि आपको बेसिक से ही सब चीज़ें सीखनी है, तो इंग्लिश के बैचेस चल रहे हैं और भी आ जाएंगे।
अगर आप C T the ब्रह्मास्त्र बैच में ज्वाइन करना चाहते हैं या जीएस गुरुज ज्वाइन करना चाहते हैं या फाउंडेशन बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, SSC exams के लिए न्यू बैचेस स्टार्ट हुए हैं। अगर आप इन बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो unacademy की ऐप इंस्टॉल करिए। unacademy की ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपको SSC exams कैटेगरी चूज करना है। उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन करने के बाद रेफरल कोड की जगह आपको पीएमवाईटी कोड अप्लाई करना है। जैसे ही आप पीएमवाईटी कोड अप्लाई कर देंगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा।